Children's Bible club के साथ में जुड़कर Hebrew सीखने वाले आप सभी विश्वासियों को शालोम। पवित्र शास्त्र Bible में हमें कई ऐसे नाम मिलते हैं जैसे कि यशायाह, यिर्मयाह, सपन्याह, ओबद्याह और भी बहुत सारे नाम हैं जिनमें YAH जुड़ा हुआ है। और YAH यानी क्या होता है? आप कहते हैं YAH की स्तुति करो, मतलब यहोवा की स्तुति करो। तो परमेश्वर के लिए हम YAH शब्द का भी इस्तेमाल करते हैं। मोरी YAH, यहोवा मेरा शिक्षक, मस्सा YAH यानी यहोवा का अभिषिक्त। तो आज की क्लास में हम देखने जा रहे हैं उन नामों को जिनमें YAH जुड़ा है और उनके अर्थ को भी देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास।
आओ हम सीखें इब्रानी भाषा। आज फिर एक बार हम लोग Bible में पाए जाने वाले उन व्यक्तियों के नाम देख रहे हैं जिनमें परमेश्वर का शब्द है। और ये दूसरा भाग होगा क्योंकि पहले भाग में भी हमने उन व्यक्तियों के नाम देखे थे जिनमें एल परमेश्वर है, और आज हम ऐसे व्यक्तियों के नाम देख रहे हैं जिनमें YAH परमेश्वर है। योद आ की मात्रा और हे, जिनमें YAH यह शब्द मिलता है। पहला शब्द है, मैं चाहता हूं कि आप इसे पढ़ने की कोशिश करिए। यह है योद और दो बिंदु हैं ऊपर नीचे डले हुए, मतलब इसका उच्चारण हो गया य। शिन के नीचे आ की मात्रा दिख रही है, उसके बाद में फिर हमको आइन और दो बिंदु दिख रही हैं, और उसके बाद में योद और आ की मात्रा और हे। यह हो गया यशायाह। और आगे चल के जो वाव और उ की मात्रा या बिंदु दिख रहा है उसके कारण यशायाहू इस प्रकार का उच्चारण भी होता है। इस शब्द का अर्थ होता है यहोवा उद्धार करता है। आज की क्लास में मैं आपको एक भी Bible संदर्भ नहीं बता रहा हूं, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप इन शब्दों को Bible में अवश्य ही खोजें। आज बहुत से नाम नबियों के हो सकते हैं, पुस्तकों के हो सकते हैं, यहाँ तक कि राजाओं के नाम भी हो सकते हैं। चलिए दूसरा शब्द देखते हैं। दूसरा शब्द है नून, खेत, मेम, और आखिरी के दो अक्षर की बनावट YAH है। तो ये तीन ही अक्षर है जो आपको पहचानने हैं। न के नीचे दो बिंदु है, मतलब उच्चारण हो गया न, और फिर खेत है या ह शब्द का उच्चारण है ए के साथ, और फिर म है, तो ये हो जाएगा नहेमया, नहेम्या, और इसका अर्थ होता है यहोवा दिलासा देता है।
तीसरा शब्द देखेंगे और ये इस तरीके से लिखा जाता है ज़ाइन, उसके बाद में है काफ और आ की मात्रा और फिर रेश है र, तो ये हो जाएगा ज का र या ह। यदि आपने मेरे साथ पढ़ लिया है इसे तो <laughs> मैं बधाई देना चाहूँगा आपको। यह शब्द है ज़कारिया और इसका अर्थ होता है यहोवा स्मरण रखता है। अगला शब्द देखेंगे, इस तरीके से लिखा है योद और एक बिंदु है, मतलब योद के नीचे एक बिंदु का उच्चारण हो जाता है ई या ई, और रेश है दो बिंदु मतलब सरल र का उच्चारण है, मेम के लिए म का उच्चारण है और आगे याह है, तो ये हो जाएगा इरमयाह, इर्मियाह। और इर्मिया शब्द का अर्थ होता है यहोवा ऊंचा उठाता है। अगला शब्द सादे और उसके बाद में है फे और आ की मात्रा नून है जिसके नीचे दो बिंदु हैं और फिर उसके बाद में याह है, तो इसका उच्चारण हो जाना चाहिए स फा न या, यानी कि सफान्या। हिंदी पुस्तक सपन्या की नबी की पुस्तक है और इस शब्द का अर्थ होता है यहोवा द्वारा छिपाया गया या सुरक्षित किया गया। अगला शब्द देखेंगे और ये है मेम जिसके नीचे एक बिंदु है, मतलब ये ई की मात्रा हुई यानी मी, और फिर योद काफ आ की मात्रा है और आखिरी दो अक्षर हैं याह, तो ये हो जाएगा मी का याह। और इस शब्द का अर्थ होता है यहोवा के समान कौन है। ये एक ऐसा नाम है जो वास्तव में एक प्रश्न है, यहोवा के समान कौन है। अगला शब्द आइन और उसके ऊपर एक डॉट है, मतलब ये ओ की मात्रा है, तो हो गया ओ। फिर ब है यानी बेथ और उसके नीचे आ की मात्रा की डंडी दिख रही है, और फिर उसके बाद में हम देख रहे हैं दालेत और उसका सरल उच्चारण है, मतलब ये हो जाएगा ओ बा द याह, ओबाद्याह। और इस शब्द ओबाद्याह का अर्थ होता है यहोवा का सेवक। अगला शब्द है योद, अलेफ और उसके ऊपर डला है एक बिंदु, तो ये हो जाएगा यो। यो देखिए योद सामने लगा है इसीलिए यो, और उसके बाद में है शिन और नीचे में एक बिंदु है तो ये हो जाएगा शी, और फिर उसके बाद में या है यानी यो शी या ह, योशिया। सही है अगर आपने इसे बोला है, बहुत अच्छी बात है। और इस शब्द का अर्थ होता है यहोवा समर्थन करता है।
अगला शब्द देखते हैं और यह है आलेफ, आ की मात्रा, बेत जिसके नीचे एक बिंदु है मतलब बी, और उसके बाद में याह, तो ये हो गया अबियाह, अबियाह। और इसका अर्थ क्या होगा आप अंदाज लगाइए। अबी, अब्बा या अब्बा, अब्बा यानी पिता और याह यानी परमेश्वर, और इसका अर्थ होता है यहोवा मेरा पिता है। दसवां शब्द देख रहे हैं हम लोग और यह है मेम, आ की मात्रा, और उसके बाद में ताव है और आ की मात्रा और नून है आ, सरल उच्चारण में मतलब छोटा न, और उसके बाद में या ह, तो ये हो जाएगा मातान्याह, मतन्याह, और इसका अर्थ होता है यहोवा का उपहार। अगला शब्द हम लोग देख रहे हैं और यह है आलेफ, और उसके बाद में वाव और बीच में बिंदु, मतलब ये ऊ की मात्रा हो गई, ये है ऊ, रेश के नीचे एक बिंदु डलिए मतलब ई की मात्रा, तो ये हो गया री और फिर याह, तो ये शब्द बन जाएगा ऊ री या ह, उरिया। और इस शब्द का अर्थ होता है यहोवा ज्योति है। अगला शब्द देखेंगे, काफी मिलता जुलता शब्द है ये, और इसमें आइन है तीन डॉट्स के साथ में, उसके बाद जाइन है, एक बिंदु है उसमें, तो जी, और फिर उसके बाद में याह या याहू, और इसका उच्चारण हो जाएगा उजियाह, उजियाह, ठीक है। और इसका अर्थ होता है यहोवा मेरा बल है। अगला शब्द देखेंगे और यह है गिमेल, और नीचे दो बिंदु मतलब ग, दालेत में आ की मात्रा मतलब दा, और लामेद है, ल है सरल ल, और बाद में याह, तो ये हो गया ग दा ल याह, तो गदल्याह। और गदल्या शब्द का अर्थ होता है यहोवा महान है। अगला शब्द देखेंगे और ये है आईन, आ की मात्रा, और उसके बाद में है जाइन आ की मात्रा के साथ, और फिर रेश है, तो ये हो जाएगा अजर्याह, अजर्या। और अजर्या शब्द का मतलब होता है यहोवा ने सहायता की है।
चलिए आज के लिए आखिरी और पंद्रहवां शब्द देखते हैं, और बहुत ही इंटरेस्टिंग शब्द है, आप इसे पहचानने की कोशिश करें। ये है योद और नीचे दो बिंदु, मतलब सिर्फ य बोलना है, और दालेत उसमें एक नीचे बिंदु डाला है, मतलब ई की मात्रा, मतलब ये हो गया दी, और फिर एक बार योद और फिर से दी, यानी ये हो गया यदिद्याह, यदिद्या, और इसका अर्थ होता है यहोवा का प्रिय। कितना प्यारा नाम, सब लोग रखना चाहेंगे इस नाम को।
आज की इस क्लास के साथ में हमने परमेश्वर के नामों के ऊपर पांच क्लासेस पूरी कर ली हैं। हालांकि परमेश्वर के सारे नाम अभी भी नहीं लिए गए हैं और प्रभु ने चाहा तो एक और क्लास की श्रृंखला फिर से हम आगे लेंगे, लेकिन अगली बार से हम शुरू करने जा रहे हैं एक नई श्रृंखला, और वो है प्रभु यीशु ख्रिस्त की वंशावली, जीनियोलॉजी ऑफ जीसस क्राइस्ट। और इस बात में मैं आप लोगों को यह भी बताना चाहता हूं कि अब आप लोगों का पार्टिसिपेशन भी बढ़ने वाला है, यानी कि अगली कड़ी से मेरे साथ-साथ आप हम श्रोताओं और हम सीखने वालों में से आप लोग जुड़ेंगे और इस पहले सेक्शन में सीबीसी के बच्चों को मौका दिया जाएगा।